दोस्तो भारत के अंदर कई तीर्थ स्थल हैं और इन्हीं में से एक है मध्य प्रदेश राज्य के चटरपुर जिले में स्थितिक स्थल जिसे बागेश्वर धाम सरकार के नाम से जाना जाता है बागेश्वर धाम चटरपुर MP बाला जी को समर्पित भगवान का मंदिर है बागेश्वर धाम महराज और बागेश्वर धाम गुरू जी का नाम शिरी धिरेंदर कृष्णिस शास्त्री है इस प्रसिद्ध मंदिर में बागेश्वर धाम महराज के दर्शन के लिए विभिन शेत्रों से हजारों की संख्या में लोग आते हैं जिन में बॉलिवुड और पॉलिटिक्स जगत के कई सितारे शामिल हैं तो आज की वीडियो में हम आपको उनी सितारों के बारे में बताएंगे जो सिरफ बागेश्वर धाम ही नहीं बलकि कई और तीर्थ स्थलों पर जा चुके हैं दोस्तो आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजीगा तो दोस्तो इन दिनों बागेश्वर धाम सरकार की चर्चा न केवल देश में बलकि विदेशों में भी जोरू पर है बागेश्वर धाम में बालाजी महराज का ऐसा चमतकारिक मंदिर है जहां भक्त अपनी समस्याओं की अरजी लगाते हैं और फिर उनकी सुनवाई होती ह बागेश्वर धाम के पीठा दुईश्वर पंडित धिरेंदर कृष्ण शास्त्री की चर्चा भी इन दिनों खूब सुनने को मिलती हैं धिरेंदर शास्त्री द्वारा ये दावा किया जाता है कि जो भक्त यहां अपनी अरजी लेकर आते हैं उनकी समस्या का निवारण हो जाता है बागेश्वर धाम में धिरेंदर शास्त्री से पहले उनके दादा जी भगवान दास गर्ग दरबार लगाया करते थे धिरेंदर शास्त्री ने दादा जी के शर्ण में अपना बच्पन व्यातीत किया और दादा जी के साती धार्मिक गतिविधियों में जुड़ गए। साथी साथ वो दरबार भी लगाने लगे और जनकल्यान के लिए काम करने लगे। इस तरह से धिरेंदर शास्त्री को सिद्धी प्राप्त हुई। और दोस्तों यही कारण है कि धिरेंदर शास्त्री के पास बड़े से बड़े लोग आखे अपनी मनोकामना पूरी जहां कुछ समय पहले सनी दियोल अपनी फिल्म गदर टू की सक्सेस के लिए धिरेंदर शास्त्री से मिलने पहुँचे थे वहीं सनी दियोल से पहले अमिताब भच्चन भी इनके दर्शन करने पहुँचे थे तो वहीं अपनी फिल्मों के लिए आने वाली फिल्मों की सक् पूरे देश में आए दिन काफी लोग प्रिय होता जा रहा है क्योंकि इस से संबंदित सभी सीधा प्रसारण टेलिवीजन के माध्यम से कराया जा रहा है इसके अलावा बागिश्वर धाम सरकार चतरपूर जाने वाले शर्धालों का भी मानना है कि वहाँ पर जाकर सभी की म मनोकामनाई पूरी हो जाती है दोस्तों बागिश्वर धाम सरकार चतरपूर मध्यपरदेश पिछले कई वर्षों से काफी महत्तपूर्ण पवित्रधार्मिक स्थल के रूप में जाना जाता है जिसमें भक्तों की सभी मनोकामनाई बागिश्वर धाम सरकार चतरपूर मध शर्धालू बागेश्वर बालाजी महराज के नाम से भी जानते हैं। शर्धालू बागेश्वर धाम के पीठा द्वीश्वर, युवा संत धिरेंदर कृष्ण शास्त्री आज कोई पहचान के महताज नहीं। आए दिन बागेश्वर सरकार के पास नेताओं का जमावडा लगा रहता है। फिल्म धाकड की सफलता की काम ना की थी। इसकी जानकारी खुद गंगना ने अपने उफीशल इंस्टाग्राम पेज पर दी जिसकी तस्वीरे भी शेयर की थी। इसी बीच वरिंदावन के विश्वप्रसिद श्रीबां के बिहारी मंदिर में ठाकुर जी के दर्शन करके नेता से लेकर अभीनेता तक आते हैं। इसी कड़ी में पिछले साल हर्याली तीज से पहले फिल्म अभीनेतरी शिल्पा शेटी तिर्थ नगरी पहुँची। उन्होंने ठाकुर बांके बिहारी मंदिर के दर्शन कर पूजा अर्चना की। मंदिर के सेवायत गो स्वामियों ने फिल्म अभीनेतरी से पूजा नर्चन करवाया। इस दोरान वो अध्यात्मिक रंग में सरौबार दिखी। ठाकुर जी के दर्शन करने के बाद वो दिल्ली के लिए रवाना हो गई। शिरी बांके विहारी जी के दर्शन के लिए उनके भक्त हमेशा आतुर रहते हैं। व्रिंदावन में बांके विहारी धाम जिंदगी में एक बार तो हर भक्त जाना ही चाहता है। अब ये सौभागे बॉलिवुड एक्टरेस शिल्पा शेटी को भी मिला था। सोशल मीडिया पर शिल्पा शेटी के कई फोट और वीडियो वाइरल हुए इन में उन्हें बांके विहारी के दर्शन करते देखा जा सकता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हिंदू धरम बलकि दूसरे धरम के सितारे भी धार्मिक्स धलो पर जा चुके हैं। जिनमें कुछी दिन पहले बॉलिवुड के किंग खान की मूवी रिलीज हुई थी डंकी। तब दोस्तों वो अपनी फिल्म की सफलता के लिए हर जगा दूआ मांग रहे थे। मक्का में उम्रा करने के बाद शारूख मा वैशनो देवी के दर्शन करने पहुँच गए। मश्वर धाम का इतिहास एक गहन और रहस में यात्रा है, जो आस्था और भक्ति की अद्बुद गाथाओं से भरी हुई है। कहा जाता है कि ये मंदिर सद्यो पुराना है जिसकी नेव धार्मिक आस्था पर रखी गई थी। 1986 में इस प्राचीन मंदिर का रेनोवेशन करवाया गया, जिससे इसकी भव्यता और भी बढ़ गई। 1987 के आसपास यहाँ पर एक संत का आगमन हुआ जिनका नाम बबबा जी सेतु लाल जी महराज था। उन्हें भगवान दास जी महराज के नाम से भी जाना जाता है, इनकी दिव्य उपस्तिती ने बागेश्वर धाम को एक नई पहचान दी। संत जी ने अपनी शिक्षा और चमतकारों के माथ्यम से भगतों के दिलों में एक गहरी चाप छोड़ दी। 1999 में भागेश्वर धाम में एक विशाल महा यग्य का योजन किया गया, जो की एक महतपोर्ण घटना थी, इस महा यग्य ने ना किवल शर्धालों को एकठा किया, बलकि यहां की आस्था को और भी जादा मजबूत बनाया। यग्य के दोरान भक्तों ने अपनी समस्याओं का समाधान पाने के लिए यहां आना शुरू कर दिया। अब उसके बाद 2012 में बागेश्वरधाम की सिद्ध पीट पर शर्धालों की समस्याओं के निवारन के लिए दर्बार का शुबारंब हुआ, इस दर्बार ने एक ऐसा मंच प्रदान किया, जहां भक्त अपने दुखों और समस्याओं के समाधान के लिए पहुँचने लग और यहां की विशेष्टाएं बन गई कि ये स्थान ना केवल आस्था का केंद्रे बलकि लोगों के जीवन में सकरात्मक बदलाव लाने का भी एक माध्यम बन गया है। को और आगे बढ़ा रहे हैं बाला जी महराज के क्रिपा पात्र शिरी दादा गुरु जी महराज के उत्रादिकारी पूज धिरेंदर क्रिशन शास्त्री जिसे पूरी दुनिया बागेश्वर धाम सरकार के नाम से संबोधित करती है। परमभक्त बागेश्वर धाम सरकार की माध्यम से उसे पूरण करवाते हैं। तो दोस्तो ये थी आज की वीडियो मैं उमीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर हां तो इसे लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।